आप इस रेमेडी को सिर्फ एक रात ही लगाएं, पुराने से पुराना घुटनों का दर्द ठीक हो जाएगा। इस घरेलू उपाय से दोस्तों चाहे कितना भी हड्डी का दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, बिल्कुल ही भूल जाओगे। चाहे गठिया का दर्द हो, कितना भी पुराना कमर का दर्द हो, चाहे घुटनों में सूजन हो, बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी इस अचूक नुस्खे से। हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी से, प्रोटीन कैल्शियम की कमी से हड्डियों में कमजोरी हो जाती है और जोड़ों में दर्द होने लगता है। और बूढ़े ही नहीं, बड़े-बड़े और छोटे बच्चे भी इससे ना बहुत ही ज्यादा परेशान हैं। जोड़ों का दर्द तेजी से फैलता जा रहा है। लोग कई तरह की दवाइयां खाते हैं, ट्यूब लगाते हैं, परंतु उन्हें पूरी तरह से आराम नहीं मिलता है। पर आज मैं जो बाबा जी का नुस्खा आपके लिए लेकर आई हूँ ना दोस्तों, 100% वर्क करेगा, घुटनों के दर्द से राहत मिलेगी। तो वीडियो जरा सा भी पसंद आए तो इसे जरूर से शेयर करते जाइएगा। साथ ही चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, इसी तरह की अच्छी अच्छी होम रेमेडी देखने के लिए। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर मिठाई ली है, गुड़ जिसे हम कहते हैं। ये गुड़ आपको बिल्कुल ब्लैक कलर का अगर मिलता है ना तो वो ले लीजिएगा, सबसे बढ़िया रहता है। वैसे आप कोई सा भी गुड़ ले सकते हैं, पर जितना वो गहरे कलर का होगा उतना ही ज्यादा अच्छा है। और ये गुड़ हम इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि देखिए गर्म होता है, ठीक है, जितनी भी सूजन होगी आपके घुटनों में वो भी निकाल के खींच के दूर करेगा। साथ ही ये जो हम पेस्ट बनाएंगे उसे चिपकाने में ये सहायता करता है। तो यहाँ पर इसको हमें क्या करना है, कद्दूकस कर लेना है। लगभग एक चम्मच के करीब ही हमें चाहिए, ज्यादा हम यूज नहीं करेंगे। या फिर इस रेमेडी को आप जितना भी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप ले लीजिए, क्योंकि एक बार इसे बनाएंगे तो लगभग 4-5 दिन तक आप इसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ जो गुड़ है उसको कद्दूकस कर लिया है। अब देखिए दूसरी जो चीज मैं यहाँ पर डाल रही हूँ वो है यहाँ पर चूना। ये आपको किसी भी पान वाले की दुकान पर आराम से मिल जाएगा, 5 रुपए में काफी सारा मिल जाता है, ठीक है। तो वो चूना आपको ले लेना है, जो पान वगैरह में हम लगाकर खाते हैं ना, वही चूना चाहिए हमें। तो लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब हमने चूना ले लिया है। अगर थोड़ा सा ज्यादा या कम हो जाता है तो घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ये पूरी तरह से एकदम सेफ है, आपको बिल्कुल भी नुकसान ये नहीं करेगा। और वैसे भी हम इसे लगाने वाले हैं, खाने वाले नहीं हैं। और जितनी भी आयुर्वेदिक जो दवाइयां होती हैं वो कभी भी नुकसान नहीं करती हैं। हाँ, फायदा करने में भले को उन्हें थोड़ा सा टाइम लग जाए, लेकिन आपको किसी भी तरह का ये नुकसान नहीं पहुंचाती हैं। तो ये देखिए मैंने क्या किया, इस जो गुड़ हमने कद्दूकस किया था और ये जो चूना है इसको एक कटोरी में निकाल लिया है।
चूना भी सूजन को खत्म करता है, दर्द से राहत देता है। ठीक है, आपने देखा होगा बड़े बुजुर्ग जो होते हैं घर में चूने का इस्तेमाल करते हैं जब कहीं चोट वगैरह हमें लग जाती है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर चूने का इस्तेमाल किया है। और जो तीसरी चीज है वो मैं यहाँ पर डालूंगी हल्दी। हल्दी बहुत ही अच्छी रहती है दर्द के लिए, सूजन के लिए, मांसपेशियों में जो खिंचाव होता है उसके लिए। देखिए, जब भी हमारे घर में हमें चोट वगैरह लग जाती है, हमारी मम्मी दादी नानी क्या करती हैं, उस जगह पे हल्दी का लेप लगाती हैं या हल्दी भर देती हैं। हल्दी बहुत ही बढ़िया रहता है हमारे किसी भी तरह के घाव के लिए, सूजन के लिए। तो लगभग आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर हल्दी ले ली है और हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और इसको मिलाते हुए इसका एक पेस्ट जैसा तैयार कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, पहले ही बार में आपको ज्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसको अच्छे से आपको इस तरह से चलाना है जिससे ये जो पेस्ट है बढ़िया से घुल जाए और एकदम मेल्ट हो जाए ये जो हमने गुड़ डाला है इसके अंदर। और दोस्तों ये जो पेस्ट है ना, ये सिर्फ आप अपने घुटनों पर ही नहीं, कमर में अगर आपके दर्द हो, कभी-कभी हम बाइक से गिर जाते हैं या वैसे ही गिर जाते हैं तो कमर में बहुत ज्यादा दर्द होता है, अकड़ जाती है, तो आप वहां भी इसे लगा सकते हो। साथ ही आप एड़ी में अगर आपके सूजन हो, कुछ लोगों के एड़ी में बहुत दर्द होता है, तो वहां पर भी आप इस पेस्ट को अच्छे से लगा सकते हैं। हल्दी जो होती है वो क्या करती है, हड्डी को मजबूती देती है, सूजन को कम करती है। ठीक है, हल्दी का लेप दर्द में बहुत ही ज्यादा आराम देता है, इसीलिए हमने जो तीनों चीजें इसमें मिलाई हैं वो एक से बढ़कर एक है। तो ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है और इसका एक पेस्ट जैसा बनकर तैयार हो गया है। किस तरह से इसको लगाएंगे चलिए ये भी देख लेते हैं। तो दोस्तों अगर आपको घुटने में परेशानी है तो आप घुटने में, और कमर में अगर परेशानी है तो कमर में इस तरह से इस लेप को लगाइए और हल्के हाथों से आपको क्या करना है, 5 मिनट तक इसकी मसाज करनी है, जिससे जो चीजें हमने इसके अंदर डाली हैं वो आपकी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए, है ना, तभी आपको इसका पूरी तरह से फायदा मिलेगा। और दिन में 2 बार तो आप इसे करें ही करें, या आपको टाइम नहीं है, ऑफिस जा रहे हैं, कोई भी काम है, तो रात को सोते टाइम आप इसकी मालिश घुटनों में जरूर करें। आप देखेंगे कि इसको लगाते ही आपको बहुत ही ज्यादा लाभ मिलेगा। दर्द जो है वो दर्द खत्म हो जाएगा, सूजन है सूजन पटक जाएगी। एक रात में ही आपको फर्क महसूस होगा, तो यूज करके इसको जरूर से देखिएगा। तो ये देखिए, इस तरह से हल्के हाथों से आपको मसाज करती जानी है। धीरे-धीरे ये क्या होगा, आपकी स्किन में अच्छे से बैठ जाएगा।
लेकिन सिर्फ मसाज ही नहीं करनी है, एक तरीका और है जो मैं आपको बताऊंगी, तो आप वो भी इस्तेमाल करेंगे तो और जल्दी आपको इसका लाभ मिलने वाला है। तो देखिए इस तरह से मालिश करने के बाद आपको क्या करना है, कोई भी आप गर्म कपड़ा ले सकते हैं या शॉल हो या कोई सूती कपड़ा आप ले सकते हैं, कोई शॉल वगैरह हो ना, उसको फाड़ लीजिए और इस तरह से पट्टी आपको कट कर लेनी है। और इसके बाद ये क्या कीजिए, जिस घुटने में आपके दर्द है और ये पेस्ट आपने लगाया है वहां आपको इस तरह से अच्छे से बांध देना है। इससे आपको बहुत ही बढ़िया एक सिकाई मिलेगी। जो हमने पेस्ट लगाया है उससे आपको सिकाई होगी और बहुत ही बढ़िया रहता है। जितना भी सूजन दर्द है वो सब का सब खत्म हो जाने वाला है। और इस तरह से लगाने के बाद आप क्या कीजिए, कोई पैंट वगैरह अगर पहनना चाहते हैं तो पहन भी सकते हैं, या फिर आप इसको शाम को सोते टाइम लगाएं तो ज्यादा बेटर है। और इसी तरह से लगाने के बाद इसको हम लगभग 15 या फिर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे और ये जो पट्टी है ना इसको इस तरह से खोल देंगे। आप चाहें तो ज्यादा देर के लिए भी छोड़ सकते हैं, जैसा आपके पास टाइम हो। और इसके बाद ये देखिए इस पेस्ट को आपको किसी कागज वगैरह से, कपड़े वगैरह से अच्छे से पोंछ देना है। ये देखिए इस तरह से पोंछने के बाद ध्यान रखिएगा ठंडा पानी इसके ऊपर नहीं डालना है, ठीक है। फिर आप सोचे कि फटाफट से मैं ठंडे पानी से इसे धुल लूं। और इस तरह से क्या है, पोंछने के बाद आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए लगभग 10-15 मिनट के लिए। और किसी कपड़े को आप पानी में भिगोइए और इसके बाद ये जो हल्दी के दाग लगे हुए हैं ना, इनको आप साफ कर लीजिए, बहुत अच्छे से छूट जाते हैं। और थोड़ी देर के बाद आप चाहें तो आप नॉर्मल पानी से इसको साफ भी कर सकते हैं। कोई भी साइड इफेक्ट इसका नहीं है, क्योंकि इसको हमने ऊपर स्किन पे लगाया है तो ऐसा है नहीं कोई साइड इफेक्ट है। जो जो चीजें हमने इसमें मिलाई हैं वो दर्द और सूजन के लिए बहुत ही बढ़िया रामबाण की तरह काम करती हैं, ये आप सभी जानते हो। तो दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे जो लोग इस दर्द से परेशान हैं, घुटनों की परेशानी से परेशान हैं, उन्हें राहत मिल पाए। Bye bye everyone and thanks for watching. Bye bye.